हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब आशा करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे मैं हूँ आपका नन्हा प्यारा दोस्त राजविर आप सब का स्वागत है हमारे अपने चैनल स्चोरी टाइम में आज हम एक कहाने पड़ेंगे जिसका नाम है ऐसे मिली सजा तो चलिए शुरू करने है यह उन दिनों की बात है जब पेड़ पौधे भी लोगों की तरद चलते फिरते और हस्ते बोलते थे जैसे लोग एक चगा से दूसरी चगा आते चाहते हैं घुमते हैं वही हाल पेड़ पौधों का भी था लोग सुबा उठकर देखते कि उनके दिर्वाजे पर कल रात तक लगा नीम का पेड़ गायब है और वहाँ पर एक अनार का पेड़ लहरा रहा है या पिर किसी के देखते देखते समने के खाली मैदान में अचानक एक आम का पेड़ आकरट डेड़ा डाल देता और अपने संगी साथियों को भी बुला देता कुछी देर में लोग पके हुए आम तोड़ लेते कभी किसी के आंगन में लगा कटाल का पेड़ किसी दूर देशे के लिए उड़ जाता है और ऐसा ही गुमता रामता कोई सेब का पेड़ा कर कुछ दिनों के लिए वहाँ ठर जाता लोगों को भी बड़ी सुविदावत थी उनके घर बैठे ही तरह तरह के पेड़ों से तरह तरह की चीज़ें मिल जाया करती थी जिसको जिस पेड़ के जरूरत होती पर दूसरे पेड़ के जरिये अपना संदेशा बिजवा देता एक बरगत का ये पेड़ ऐसा था जो गुमता गामता नहीं था और कहीं जाता था भी तो बता कर जाता इसलिए बहुदद लोग घर से बाहर जाते समय बूड़े बरगत की च्छाओं में अपने छोटे बच्चो को रख जाते जाते समय कह जाते बरगत बाबा इनका ख्याल रखना मगर अन्य पेड़ अपने घुमकडी सभाव के कारण कुछ ज़्यादा ही दापरवा हो गए साथी साथ नमें यह अहंकार भी पनप गया कि वे मनुश्यों की दिलना में ज़्यादा श्रेष्ट और योग्या हैं एक दिन पेड़ों को जाने क्या सूजी कि वे सब साथ उड़कर दूड पहाड़ों की ओर चले गए हरी भरी पेड़ों के गायब वो जाने से चारो तरफ सूखा पढ़िया धरती सूखने लगी लोग परिशान हो गए जो भी पेड़ उदर गुजरता उसे वहाँ ठरने का निवेदा ने करता पर वो अब किसी एक की ना सुनता एक दिन उदर गुजरते हुए एक बेर के पेड़ को उन पर दया आ गई वह वहाँ कुछ दिनों के लिए रुक गया मगर उसे अकेले बेर के पेड़ से वहाँ लोग का क्या भला होने वाला था जब उसने देखा कि लोग उसे आम, नीम और पीपल के पेड़ों की तेरह समाने दी रहे हैं तो एक दिन वह भी नराजो कर उड़ गया काफी दिनों के बाद वी सारे प्योड पौदे गुम फिर कर लोटाए जंगल फिर से हरावरा हो गया मगर इस पार वे कुछ जादा ही अंकारी हो गय थे जब उनका मन होता विफल देते, जब उनका मन होता चाया देते, जब उनका मन होता वेहवा देते लोग पेड़ पोदो को समझाते भुझाते उन्हें विनमरतार से रहने की सला देते मगर पेड तस से मस नहीं होते थे पेड कहते हैं हम क्यों जुके हम तुमसे बहुत बड़े और हुचे हैं लोग पेडों के घमांड को देख कर चुप हो जाते एक बार गर्मी की तेज धूप में दो बासों के पेड आपस में किसी छोटी सी बाग पर लड़ पड़े दोनों के टकराने से चिंगारी निकली और उस एक चिंगारी ने देखते ही देखते पूरे जंगल में आग लगा दी आग बढ़ने लगी सिर्फ पेड़ पादे ही नहीं उस आग से जल कर अधिकतर जानवर और लोग भी जलने लगए जंगल में भगदर मच गई एक छोटा सो बच्चा अपने माता पिता से अलग हो गया वा किला बच्चा फूट फूट कर रोते हुए अपनी माता पिता को ढूंड रहा था उसकी करुण पुकाड से पेड़ों के सरदार बरगद वायों को हो गया उसने छोटे बच्चे को अपनी गोद में उठा लिया पेड़ों के मुर्खता और घमड से वा बहुत दुखी हो गया उसने नाराज होकर पेड़ पौदों की सभा बलाई और उनको सजा सुना दी कि अब से वें कहीं उड़ेंगे ना कहीं जाएंगे और ना कुछ बोलेंगे अपनी अपनी जगाट पर अनुशार से खड़े रहकर मौसम के अनुशार फल और फूल देंगे कहते हैं कि उस दिन से पेड़ पौदों ने उड़ने चिलने बोलने की शक्ती का उप्योग करना बंद कर दिया और समझ के साथ वह शक्ती समापत हो गई अब वे सिर्फ आसमान की ओड़ ताकते हुए शायर अपने प्राने दिनों के बारे में सुचते हैं और पस्ताप के आशुप भाते रहते हैं तो अब आप पताईए कि जसे पेड़ पौधों ने अपने ये गुर्मकडी सवहाओ के कारण जंगल में आग लगा दी तो क्या उन्हें सजा देनी चाहिए थी बर्गदवाया कुल को अगर आपको हमारी काणी अच्छी लगी कमेंट करके जरूर बताए लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल स्चोरी टाइम को सब्सक्राइब करना ना भूले बेल बटन को दबा दे जिससे हमारी आने वाली वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिल जाए धन्यवाद दोस्तों अब हम आपसे मिलेंगे हमारी अगले वीडियो में यह सारी मस्ती के साथ अलविदा बाबाई